हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सारे? मैं विक्रम और आप सभी अच्छे होंगे। आज की वीडियोस में हम बात करेंगे 2020 के पीएटी क्वेश्चन पेपर का, जो Agriculture टॉपिक है उसके 100 question बहुत ही महत्वपूर्ण है गाइस ये, और 2020 का पूरा सॉल्व क्वेश्चन पेपर है जो पीबी द्वारा जारी किया हुआ है। तो निम्नलिखित में से कौन सी मूंगफली की किस्म एक फैलने वाली किस्म है? ऑप्शन है एच जी वन या टी एम वी थर्ड या टी एम वी टू या पोलाची। तो इसका रहेगा टी एम वी थ्री। तो टी एम वी थ्री जो गाइस हमारे पास मूंगफली की ऐसी किस्म है जो फैलने वाली होती है। नेक्स्ट हम बात करें सेकंड क्वेश्चन की निम्नलिखित में से कौन सा तत्व मृदा में स्थिर लेकिन पौधों में अस्थिर होता है? ऑप्शन जेड एन यानी जिंक, सल्फर, फास्फोरस और बोरान। तो ये रहेगा हमारा फास्फोरस यानी पी। तो जो फास्फोरस जो होता है गाइस, जो मृदा जो होती है उसमें स्थिर रहता है लेकिन पौधों में ये अस्थिर रहता है। थर्ड क्वेश्चन हम बात करें, भैंस के दूध में वसा का प्रतिशत कितना होता है? ऑप्शन है नौ से दस प्रतिशत, छः से सात प्रतिशत, चार से पाँच प्रतिशत या दो से तीन प्रतिशत। तो ये रहेगा छः से सात प्रतिशत, यानी कि भैंस के दूध में मृदा का जो परसेंट होता है छः से सात परसेंट होती हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, पहली वैक्सीन जिसे के खिलाफ पहले दिन के चूजों में दी जाती है। तो मुर्गों में या मुर्गियों में जो पोल्ट्री होती है उनमें फर्स्ट डे पर कौन सी वैक्सीन दी जाती है और उससे कौन सी बीमारी से बचाव होता है? तो first vaccine that is administrate for first day old click chick is against. तो फ्रेंड्स इसका आंसर रहेगा हमारा मैरेक्स डिजीज़। जो मैरेक्स डिजीज़ है उसके बचाव के लिए मैरेक्स टी वैक्सीन दी जाती है चूजों को फर्स्ट दिन पर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव की निम्नलिखित में से कौन सा जलीय खरपतवार है? ऑप्शन है आइकोनिया क्रेपी क्रेसिपस या सोरेगम वल्गोरे या तेप्रोसिया पपिवा या सिनोडोन डेक्वाइलोन। तो ये होगा आइकोनिया क्रेसिपस। तो आइकोनिया क्रेसिपस जो एक जलीय खरपतवार हम बोल सकते हैं इसे। नेक्स्ट जीरो टिलेन का जनक किसे कहा जाता है? ऑप्शन है एडवर्ड फॉकनर या M S Swaminathan, Charles Darwin या वसीली वासिलिविएच दाउचेव। तो एडवर्ड फॉकनर को जो है जीरो टेलेन का आविष्कारक माना जाता है। नेक्स्ट हम बात करें कि रिक्तिस्थान soil is suitable for paper housing of cattle, यानी कि मिट्टी की मवेशियों, मिट्टी की या कौन सी मिट्टी मवेशियों की उचित आवास हेतु उपयुक्त होती है? ऑप्शन है दलदली, चिकनी बलुई मिट्टी, भरणीय मिट्टी या चट्टानी मिट्टी। तो ये होगा दलदली मिट्टी, सॉरी चिकनी मिट्टी या बलुई मिट्टी हम बोल सकते हैं। तो चिकनी बलुई मिट्टी जो होती है मवेशियों के उचित आवास हेतु उपयुक्त की जाती है। नेक्स्ट हम बात करें शब्द हॉर्टिकल्चर दो शब्दों से हॉर्ट्स और कल्ट्स या कल्चर या कोलर से मिलकर व्युत्पन्न होता है। तो ये कौन सी लैंग्वेज का शब्द है, तो ये हमें बताना है। ऑप्शन है संस्कृत, ग्रीक, स्पेनिश या लैटिन। तो हॉर्टिकल्चर में दो शब्द जो, जो दो लैटिन शब्दों से मिलकर बना होता है, हॉर्ट्स और क्लट्स। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, चिप्स बनाने के लिए आलू की सबसे उपयुक्त किस्म कौन सी है? ऑप्शन है फुफरी देवा या फुफरी ज्योति या फुफरी चिप्सोना या फुकरी चंद्रमुखी। तो ये रहेगा कुफरी चिप्सोना। तो कुफरी चिप्सोना जो है कि आलू की एक ऐसी किस्म है जो चिप्स बनाने के लिए काम में आती है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व दूध में बहुत कम या फिर अनुपस्थित होता है? तो which of the following element is a very low और एब्सेंट इन मिल्क? ऑप्शन है फास्फोरस, मैग्नीशियम या आयरन या सी। तो इसका रहेगा सी, आयरन। आयरन जो होता है जो दूध में सबसे कम मात्रा में रहता है या फिर अनुपस्थित नहीं होता है, अनुपस्थित होता है। नेक्स्ट, पीडीयू वन किसकी एक किस्म है? ऑप्शन है कुल्थी दाल या हॉर्स ग्राम बोल सकते हैं, रेड ग्राम या ब्लैक ग्राम या ग्रीन ग्राम। तो ये रहेगा उड़द दाल। तो पीडीयू वन जो है उड़द दाल की एक किस्म है। नेक्स्ट, निम्न फसल में से फसल की उपज में अधिकतम कमी के लिए उत्तरदायी होते हैं। ऑप्शन है रोग, रोगजनक, नेमाटोड्स, कीड़े या खरपतवार। तो खरपतवार इसका आंसर रहेगा कि खरपतवार जो होता है फसल की उपज में अधिकतम में कमी के लिए ये उत्तरदायी होते हैं। नेक्स्ट हम बात करें एयर लेयरिंग को इस नाम से जाना जाता है। ऑप्शन है स्टोलिंग, गुटी, बडिंग या इनऑर्किंग। तो गुटी इसका आंसर रहेगा, हम बोल सकते हैं गुटी। तो गुटी जो होता है एयर लेयरिंग को के नाम से भी जानी जाती है। नेक्स्ट, शील्ड बडिंग को लोकप्रिय रूप है जो रिक्त स्थान के नाम से जाना जाता है। फ्लूट बडिंग, पेज बडिंग या चिप बडिंग या टी बडिंग। तो टी बडिंग आंसर रहेगा जिसके माध्यम से चिप बडिंग का के रूप में उपयोग किया जाता है। तो नेक्स्ट हम बात करें कि अच्छी जल निकासी प्रणाली के लिए आवश्यक है, अन्यथा कुल फसल नष्ट हो सकती है। ऑप्शन है गन्ना, चावल, दाल या जूट। तो ये रहेगा दाल। दाल में अच्छी जल निकासी प्रणाली एक महत्वपूर्ण होती है, अन्यथा उसके कुल के फसल जो है नष्ट हो जाती है। नेक्स्ट है कि आकार वाले पेड़ के उत्पादन हेतु अंतर्कर्षण क्रिया या इंटरक्लचर ऑपरेशन है। तो ये रहेगा प्रूनिंग। अब नेक्स्ट हम बात करें तो टोटल हमें गाइस हंड्रेड क्वेश्चन डिस्कस करना है यहाँ पर, तो वीडियो कुछ बड़ा होने वाला है, तो आप एंड तक ज़रूर बने रहिए। नेक्स्ट, पादप वृद्धि नियामक को लिंग परिवर्तन के लिए अन्यथा पर करक्यूबिट पर अनुप्रयुक्त किया जाता है? तो यह है two one two four leaf. Next हम बात करें कि भैंस के दूध में वसा सामग्री गाय के दूध से अधिक होती है। निम्नलिखित में से किस भैंस की नस्ल में वसा की मात्रा अधिक होती है? तो ये होगा भदावरी। तो गाइस जो भदावरी नस्ल की जो भैंस होती है उसमें सबसे अधिक फैट परसेंटेज होता है। नेक्स्ट, केला उत्पादन में देश पहले स्थान पर है, तो केला उत्पादन में कौन सा देश विश्व में पहले स्थान पर है? ऑप्शन है भारत, चीन, इंडोनेशिया या ब्राज़ील। तो ये होगा भारत। भारत या इंडिया जो है गाइस केला उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान पर है। नेक्स्ट हम बात करें फसल के लिए अर्थिंग अप एक अनावश्यक आवश्यक अंतर्कर्षण की क्रिया या इंटरकल्चर ऑपरेशन है जो कि पैगिंग में मदद करता है। तो यह है ग्राउंडनट या मूंगफली जिसे हम बोल सकते हैं। तो मूंगफली फसल के लिए अर्थिंग अप एक एक आवश्यक अंतर अंतर्कर्षण क्रिया है जो पैगिंग में मदद करती हैं। नेक्स्ट, चावला का, चावल का उपरा रोग होता है तो नेमेटोड्स पर हमले के कारण। तो नेमेटोड्स पर हमले के कारण चावल में उपरा रोग उत्पन्न होता है। इसके बाद एचिलोना कोलोना निम्न का एक उदाहरण है। ऑप्शन है घासदार खरपतवार, चौड़ी पत्ती वाला खरपतवार, काष्ठीय खरपतवार या सेज। तो ये होगा ग्रासेस वीड यानी कि एचिलोना कोलोना जो है कि एक घासदार खरपतवार का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट एक प्राथमिक जुताई उपकरण है। ऑप्शन है हल, लेवलर, हैरो या कुदान। तो ये रहेगा हल या प्लॉग जैसे हम बोलते हैं। तो ये एक प्राथमिक प्रकार का जुताई का उपकरण है। नेक्स्ट है ब्रूडर मूल रूप से अपने स्वास्थ्य और अस्तित्व को सुनिश्चित करने हेतु चूजों के लिए रिक्त स्थान को बनाए रखने में लक्षित होते हैं। ऑप्शन है ताप, खाद्य, आर्द्रता या जल। तो ये रहेगा ताप या हीट। हीट या ताप जो होता है ब्रूडर मूल रूप से अपने स्वास्थ्य और अस्तित्व को सुनिश्चित करने हेतु चूजों के लिए बनाए रखने के लिए आवश्यक होते हैं। नेक्स्ट, सबसे छोटा मिट्टी का कण होता है, तो ऐसी कौन सी मिट्टी जो होती है जिसका कण सबसे छोटा होता है? ऑप्शन है गाद, कंकड़, रेत या चिकनी मिट्टी। तो ये होता है क्ले या चिकनी मिट्टी जिसे हम बोलते हैं, तो उस मिट्टी का कण जो होता है सबसे बारीक होता है। नेक्स्ट हम बात करें कृत्रिम हैचिंग के लिए उपयुक्त तापमान सीमा के बीच होनी चाहिए। तो उपयुक्त हैचिंग के लिए जो तापमान कितना होना चाहिए, तो इसका राइट आंसर रहेगा 37.2 डिग्री सेल्सियस से 37.8 डिग्री सेल्सियस। तो सैंतीस दशमलव दो से सैंतीस दशमलव अड़तीस डिग्री सेल्सियस तापमान होना चाहिए कृत्रिम हैचिंग के लिए। नेक्स्ट, संकर टमाटर फसल की बीज दर कितनी होनी चाहिए? तो ये होती है पचास, एक सौ बीस से एक सौ पचास ग्राम प्रति हेक्टेयर। नेक्स्ट, कि बंगाल बकरी की नस्ल किस लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन है मांस उत्पादन के लिए, दूध उत्पादन के लिए, फर उत्पादन के लिए, मांस व दूध उत्पादन दोनों उद्देश्य के लिए। तो बंगाल बकरी जो होती है मेनली मांस उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है मृदा से फसलों द्वारा उपयोग किए जाने वाला जल को क्या कहते हैं? गुरुत्व जल, आर्द्रतादर्शी जल या म्लानता बिंदु जल या केशिका जल। तो केशिका जल इसका आंसर रहेगा कैपिलरी वाटर। तो इसमें जो होता है मृदा के फसलों द्वारा उपयोग किया जाने वाला ये जल कहलाता है। नेक्स्ट की मिट्टी की उर्वरता को क्षमता के रूप में परिभाषित किया जाता है। तो ये होता है न्यूट्रिएंट सप्लाई या पोषक तत्वों की आपूर्ति हम बोल सकते हैं। नेक्स्ट की फसल संरक्षण के लिए पाश्चुरीकरण निम्न पर किया जाता है। ऑप्शन है 121 डिग्री या बिलो 100 या 100 डिग्री सेल्सियस से कम या 150 डिग्री सेल्सियस से अधिक या 100 डिग्री सेल्सियस। तो पाश्चुरीकरण या फलों के संरक्षण के लिए जो है 100 डिग्री कम से कम टेम्परेचर होना चाहिए। नेक्स्ट हम बात करें कि एक गैर मौद्रिक उपाय है जिसे फसलों की उपज बढ़ाने के लिए अपनाया जाना चाहिए। ऑप्शन है संतुलित उर्वरकों का अनुप्रयोग, बेहतर गुणवत्ता वाले बीजों का उपयोग, सिंचाई के लिए पानी का अनुप्रयोग या पंक्ति बुआई या मोड़ विधि। तो पंक्ति बुआई या मोड़ विधि जो होती है गैर मौद्रिक उपाय है जिससे फसलों के उपज बढ़ाने के लिए अपनाया जाता है। नेक्स्ट, कोलेस्ट्रम आमतौर पर किसे खिलाया जाता है? युवा भैंस, वयस्क भैंस, बड़ी बछिया जिसे हेपर कहते हैं या छोटे बछड़े यंग क्लेव जिसे हम बोलते हैं। तो कोलेस्ट्रम जो होता है गाइस, जब गाय या भैंस जब ब्याती हैं तब ब्याने के बाद एक या दो दिन का जो दूध होता है वह कोलेस्ट्रम कहलाता है। उसमें अनेक प्रकार का जो एंटीबॉडी एंटीबॉडी होते हैं और जो कि रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाते हैं छोटे बछड़ों की। नेक्स्ट, मवेशियों के संतुलित खुराक राशन के फायदों में से एक होता है। ऑप्शन है अधिक चयापचय रोगों का खतरा, मंद वृद्धि और मंद कम दूध का उत्पादन, पहली बार ब्याने की उम्र में देरी या पशु के उत्पादक जीवन का बढ़ना। तो डी आंसर रहेगा इसका पशु की उत्पादक जीवन का बढ़ना। तो ये मवेशी के संतुलित खुराक या राशन फायदेमंद में से एक है। इसके बाद योजना आयोग के अनुसार भारत में रिक्त स्थान प्रकार की कृषि जलवायु क्षेत्र है, तो ये है पंद्रह। नेक्स्ट, दालें इनमें समृद्ध होती हैं प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा या तेल। तो ये होता है प्रोटीन। तो प्रोटीन जो होता है दालों में मेनली प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट, एक क्रीम सेपरेटर का सिद्धांत का कार्य सिद्धांत है तो अभिकेंद्रीय बल। तो अभिकेंद्रीय बल जो होता है क्रीम क्रीम को पृथक्करण करने के सिद्धांत पर कार्य करता है। नेक्स्ट, भारत का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थापित किया गया था? ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड या मध्य प्रदेश। तो उत्तराखंड इसका आंसर रहेगा। भारत में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय उत्तरा उत्तराखंड राज्य में स्थापित किया गया था।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा उर्वरक शेड्यूल या अंतरचयन प्रणाली इंटरक्रॉपिंग सिस्टम में उत्पादकता को अनुकूलित करने के लिए अनुशंसित है? ऑप्शन है कि राइट आंसर हम बात करें कि फर्स्ट रहेगा राइट हमारा केवल मुख्य फसल में पूर्ण अनुशंसित खुराक। नेक्स्ट, काली मिट्टी कपास की खेती के लिए आदर्श होती है क्योंकि ये नमी को बनाए रख सकती हैं। तो डी आंसर रहेगा कि they can retain moisture. तो जो ब्लैक सॉइल जो होती है एक आदर्श मिट्टी होती है कपास की खेती के लिए क्योंकि ये जो होता है नमी को बनाए रखती हैं। नेक्स्ट है कि साधा संधारणी दृष्टिकोण से फसल चक्रण में एक फसल का परिचय का बहुत महत्वपूर्ण होता है, तो ये होगा दाल का। नेक्स्ट हम बात करें कि गाय की नस्ल जो दोहरे उद्देश्य के लिए पाली जाती है। ऑप्शन है लाल सिंधी, साहिवाल, पंवार या कांकरेज। तो ये रहेगा कांकरेज। कांकरेज जो होती है गाय, गाय की इसी नस्ल जो होती है जो दोहरे उद्देश्य के लिए पाली जाती है और ये जो होती है मेनली मांस उत्पादन और दूध उत्पादन दोनों के लिए उपयोग की जाती हैं। इसके बाद भारतीय फाउल में निम्नलिखित रोगों में से एक वायरल बीमारी नहीं है। ऑप्शन है rickets, fowl pox, bird flu या रानीखेत। तो रिकेट्स इसका आंसर रहेगा। रिकेट्स जो डिजीज़ हैं भारतीय फाउल में या पक्षी हम बोल सकते हैं उनमें वायरल बीमारी नहीं है। इसके बाद दूध में प्रमुख कार्बोहाइड्रेट्स होता है, तो in the principal carbohydrate in milk, तो ये रहेगा लैक्टोज। लैक्टोज जो पाया जाता है दूध में एक प्रमुख कार्बोहाइड्रेट होता है। नेक्स्ट कि मवेशियों में food foot and mouth disease एक सामान्य लक्षण होता है। तो सांस लेने में कठिनाई, कठिनाई, लंगड़ापन या प्रचुर लार स्रावण या बुखार। गाइस हम देखते हैं कि मवेशियाँ जो होती हैं उनमें फुट एंड माउथ डिजीज़ जो होती है तो उसका मेन लक्षण जो होता है या मेन सिम्टम्स जो होते हैं वो होते हैं सांस लेने में कठिनाई। तो डिफ़िकल्ट ब्रीदिंग जो होता है वह फुट एंड माउथ डिजीज़ का मेन लक्षण है। नेक्स्ट, पशु के पुट्ठे, कंधों और गर्दन पर सूजन हो जाती है जिससे चकटे की आवाज़ें आना इसका संकेत है। तो ये है ब्लैक क्वार्टर। नेक्स्ट हम बात करें कि क्वेश्चन नंबर 47 की निम्नलिखित में से किस परिरक्षक का उपयोग टमाटर केचप की तैयारी करने के लिए किया जाता है? तो ये होगा सोडियम बेंजोइट। सोडियम बेंजोइट जो परिरक्षक है उसका उपयोग टमाटर केचप की तैयारी के लिए किया जाता है। नेक्स्ट, वर्षा पोषित कपास हेतु अनुशंसित उर्वरक की खुराक N P two O five या के टू ओ हैं। तो ये होगा कि इनकी जो अनुशंसित खुराक हम बात करें कि एन की जो होती हैं 80 होती हैं और पी टू ओ फाइव चालीस और के टू ओ जो होता है चालीस होता है। तो ए राइट आंसर रहेगा हमारा। इसके बाद लाल सिंधी किसकी एक नस्ल है? भैंस, बतख, बकरी या गाय? तो गाय इसका राइट आंसर रहेगा। लाल सिंधी जो होता है गाय की एक नस्ल है। नेक्स्ट, फसल के आवश्यक मात्रा में से अधिक जल का कृत्रिम निष्कासन क्या कहलाता है? ऑप्शन है जल निकास, सिंचाई, पानी देना या मल्चिंग। तो जल निकास इसका आंसर रहेगा कि फसल के लिए आवश्यक मात्रा से अधिक जल का कृत्रिम निष्कासन जो होता है ड्रेनेज कहलाता है। नेक्स्ट है कि एक हेक्टेयर में बुआई के लिए कितने किलो मूंग की बीज की आवश्यकता होती है? तो ये होता है बीस से पच्चीस। तो एक हेक्टेयर में बुआई के लिए बीस से पच्चीस किलो मूंग की आवश्यकताएं होती हैं। नेक्स्ट, किसी निश्चित समय पर समान तापमान वाले स्थान या बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? तो ये होता है आइसोटर्म हम बोल सकते हैं या समताप रेखा। नेक्स्ट, खोआ दूध का एक उप उत्पाद है जिसमें होता है तो मिल्क सॉलिड यानी कि दूध ठोस। तो खोआ जो होता है दूध का एक उप उत्पाद है जिसमें ठोस जो होता है सॉलिड होता है। नेक्स्ट, भारत में सिंचाई का जल का मुख्य स्रोत है तो यह है नलकूप या ट्यूबवेल। तो नलकूप या ट्यूबवेल के माध्यम से भारत में सिंचाई की जाती है। नेक्स्ट कि मिट्टी कार्बनिक पदार्थों के निम्नलिखित घटकों में से कौन सा अपघटन के लिए सबसे अधिक प्रतिरोधी है? तो यह होगा लिग्निन। तो लिग्निन जो होता है गाइस मिट्टी कार्बनिक पदार्थों में से अपघटन के लिए सबसे अधिक प्रतिरोधी होता है। नेक्स्ट, मुर्गी पालन में क्रेजी चिक बीमारी जो होती है कौन सी विटामिन की कमी के कारण होती है? तो ये होगा विटामिन ई। विटामिन ई कारण के लिए पोल्ट्री में जो होता है क्रेजी चिक डिजीज होती है। नेक्स्ट, पौधे के लिए गैर खनिज आवश्यक पोषक तत्व का उदाहरण बताइए। ऑप्शन है नाइट्रोजन, कार्बन, पोटेशियम या फास्फोरस। तो कार्बन इसका आंसर रहेगा। कार्बन जो होता है पौधों में गैर खनिज आवश्यक पोषक तत्व होता है। इसके बाद निम्नलिखित में से कौन सी एक वृक्ष फल है? ऑप्शन है आम, शकरकंद, धनिया या चावल। तो मैंगो इसका राइट आंसर रहेगा। तो मैंगो एक वृक्ष फसल है। बाकी हम बात करें तो या तो यह बेल होते हैं या छोटे पौधे होते हैं। नेक्स्ट की सी, सी, सीमित सिंचित समय पर बोई गई स्थिति में गेहूं की अनुशंसित बीज दर बीज दर कितनी होती है? तो ये होती है गाइस हंड्रेड के जी पर हेक्टेयर। तो सिंचित समय पर बोई गई स्थिति में गेहूं की जो बीज की दर होती है सौ किलो प्रति हेक्टेयर होता है। नेक्स्ट, मृदा में डोलोमाइट इसका मेन स्रोत है। ऑप्शन है आयरन, जिंक, कैल्शियम या फास्फोरस। तो मृदा में डोलोमाइट जो होता है कैल्शियम का मेन स्रोत होता है। इसके बाद अंडा उत्पादन के लिए पाली जाने वाली मुर्गी को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है पुलेट, बॉयलर, केपन या लेयर। तो लेयर कहा जाता है अंडा उत्पादन के लिए पाली जाने वाली पक्षी को। नेक्स्ट हम बात करें कि लता क्रीपर्स वो पौधे होते हैं जो ऊर्ध्वाधर की ओर गति में अक्षम होते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन होते हैं ये। तो क्रीपर्स जो पौधे होते हैं जो अनेबल टू वर्टिकल मोमेंटम, यानी कि ऊर्ध्वाधर दिशा में गति करने में ये अक्षम होते हैं। नेक्स्ट, हवा की चाल इसके द्वारा मापा जाता है, तो ये होगा एमिनोमीटर। एमिनोमीटर के माध्यम से जो है कि हवा की चाल को मापा जाता है। इसके बाद फलारिस माइनर इसके खेत में आम खरपतवार हैं, तो ये है गेहूं। गेहूं के खेत में जो होता है कि फलारिस माइनर जो मेनली एक खरपतवार होता है आम के खेतों में। नेक्स्ट, बागवानी फसलों के लिए उपयोग किए जाने वाले अलैंगिक प्रसार विधि नहीं है। ऑप्शन है कटिंग, ग्राफ्टिंग, सीडिंग या बडिंग, तो ये होगा सीडिंग। सीडिंग जो होता है बागवानी फसलों के लिए उपयोग किए जाने वाली अलैंगिक प्रसारण विधि नहीं है। नेक्स्ट, फल खेत में फसलों के लिए जुताई के लिए वांछनीय गहराई होती है, तो ये होगा 15 से 20 सेंटीमीटर। तो 15 से 20 सेंटीमीटर जो होता है खेत में जुताई, फसलों की जुताई के लिए गहराई होती है। नेक्स्ट, एक निश्चित पंक्ति रो पैटर्न वाली दो या अधिक फसलों इसमें उगाई जाती हैं, तो ये होगा इंटरक्रॉपिंग। इंटरक्रॉपिंग में जो होता है कि पंक्ति या रो में दो या अधिक फसलें उगाई जाती हैं। नेक्स्ट हम बात करें निम्नलिखित में से कौन सी फसल पूडलिंग की खेती हेतु सबसे उत्तरदायी है। ऑप्शन है गेहूं, आलू, चावल या ज्वार, तो ये होगा चावल। चावल की जो फसल होती है उसमें पुडलिंग की खेती में मेन उपयुक्त होती हैं। नेक्स्ट हम बात करें शुष्क मिट्टी की विशिष्ट ऊष्मा कितनी कैलोरी प्रति ग्राम प्रति डिग्री सेल्सियस होता है, तो इसका राइट आंसर होगा 0.20। तो ये जो होती हैं शुष्क मिट्टी के लिए विशिष्ट ऊष्मा होती हैं। नेक्स्ट, लैक्टोमीटर का उपयोग दूध के मापते हुए पानी की मिलावट को जांच करने के लिए किया जाता है, तो ये होगा घनत्व, यानी कि लैक्टोमीटर का यूज जो होता है दूध के घनत्व को मापते हुए पानी की मिलावट की जांच की जाती है। नेक्स्ट हम बात करें एक अंडे का पीलापन इसके रंग के कारण होता है। ऑप्शन है कैरोटीन, विटामिन बी या एंटोसाइनिन या जेंथोफिल। जेंथोफिल या पर्णपित्त जिसे हम कहते हैं, तो वो मेनली अंडे के पीले रंग का होना डिपेंड करता है। नेक्स्ट है कि दूध के जीवाणविक परीक्षण हेतु डीपर का विसंक्रमण किस तापमान पर किया जाता है, तो ये होगा 120 डिग्री सेल्सियस। 120 डिग्री सेल्सियस पर जो जीवाणविक परीक्षण दूध का हम जीवाणविक परीक्षण करते हैं तो डीपर का विसंक्रमित जो है 120 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर किया जाता है। नेक्स्ट एक उर्वरक है जो तीन आवश्यक पादप पोषकों के लिए आपूर्ति करता है। ऑप्शन है एम ओ पी, यूरिया या एस एस पी या डी ए पी। तो इसकी हम बात कर रहे हैं तो ये होगा एसएसपी। एसएसपी एक उर्वरक है जो तीन आवश्यक पादप पोषक तत्वों की आपूर्ति करता है। नेक्स्ट अरबी या गोइया इस परिवार से संबंधित है। ऑप्शन है एरिस, सोलेनेसी या कुकरबिटिसी या अम्बेलीफेरी। तो एरेसिस का राइट आंसर रहेगा कि अरबी या घुरैया जो होता है एरेसी फैमिली का सदस्य है। नेक्स्ट सर्दियों के समय फसल की उपज बढ़ाने के लिए मल्चिंग का सुझाव दिया जाता है। ऑप्शन है काली पॉलीथीन, पारदर्शी पॉलीथीन, स्ट्रॉन्ग या तर तृण या फसल के अवशेष या शेष सस्य। तो ये होगा पारदर्शी पॉलीथीन। तो पारदर्शी पॉलीथीन जो होता है सर्दियों में फसल की उपज को बढ़ाने के लिए मल्चिंग का सुझाव दिया जाता है। नेक्स्ट, मवेशियों का पदार्थी रोग किसके कारण होता है? तो ये होगा विषाणु के कारण। Next, foot and mouth disease जो होता है वायरस के कारण उनमें एनिमल्स में होती है। तो a cattle disease that is transfer to man is, तो ये रहेगा एंथ्रेक्स। तो एंथ्रेक्स ऐसी डिजीज़ है जो मानव जानवर से मनुष्य में प्रवेश हो सकती हैं, तो इसे हम एंथ्रेक्स डिजीज़ बोल सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करें कि फसल चक्रण का अर्थ है, तो इसका राइट आंसर रहेगा बी, अनुक्रमिक मौसमों में एक ही क्षेत्र में विभिन्न फसलों का उगना। नेक्स्ट, दूध की उपस्थिति के कारण दही में बदल जाना, तो ये होता है लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया की उपस्थिति के कारण। नेक्स्ट हम बात करें गन्ना एक फसल है, तो गन्ना जो है एक नकदी फसल है, यानी कैश फसल हम बात करते हैं, राइट आंसर रहेगा ए। इसके बाद चार परसेंट वसा वाले दूध वाले एक नमूने में एक किलोग्राम घी बनाने के लिए लगभग कितना किलोग्राम दूध की आवश्यकता होती है? तो ये होगा पच्चीस परसेंट। तो बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। इसके बाद आर्थिक सर्वेक्षण 2019 और 2020 के अकॉर्डिंग भारत में कुल सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी में कृषि का योगदान कितना है? तो ये होगा बयालीस परसेंट। तो भारत की जीडीपी में कृषि का जो योगदान है बयालीस परसेंट है। इसके बाद रोडे आइसलैंड किसकी एक पोल्ट्री नस्ल है? ऑप्शन है इंग्लैंड की, एशिया की, अमेरिका की या भूमध्य सागर की। तो ये होगा अमेरिका। तो अमेरिका की एक पोल्ट्री नस्ल है रोडे आइसलैंड रेड। नेक्स्ट, गेहूं का वानस्पतिक नाम है, तो ये होगा ट्रिटिकम एस्टिवम, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। इसके बाद बागवानी या हॉर्टिकल्चर वह शाखा है जो फलों से संबंधित अध्ययन किया जाता है। तो पोमोलॉजी जो हॉर्टिकल्चर की वह शाखा है जिसमें फलों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट, जेली की पूर्ण विलय ठोस पदार्थों का टोटल सेल्युलर सॉलिड्स होनी चाहिए, तो ये होगा कि पैंसठ डिग्री ब्रिक्स। नेक्स्ट, कि गाय में रक्त स्रावी सेप्टिसीमिया या गला घोंटू किसके कारण होता है? तो जो एनिमल्स होते हैं गाइस, विशेषकर कैटल, तो इसमें बैक्टीरिया से जो होता है सेप्टिसीमिया या गलघोंटू डिजीज होती है। नेक्स्ट, सावर क्रॉप्ट से बनाया जाता है, तो ये होता है पत्ता गोभी। सावर क्रॉप्ट जो होता है पत्ता गोभी से बनाया जाता है। नेक्स्ट, आंवला में कायिक प्रवर्धन या वेजिटेटिव प्रोपेगेशन के लिए सबसे अच्छी विधि है, ये होगा patch breeding. Next, layer poultry farm का मुख्य उद्देश्य है तो अंडा उत्पादन करना। नेक्स्ट, बंद गोभी में खाने योग्य भाग को इस रूप में जाना जाता है, तो ये होगा हेड।
आर्द्रता किसके द्वारा मापी जाती है? तो आर्द्रता जो है हाइग्रोमीटर के द्वारा मापी जाती है। इसके बाद कार्बनिक नाइट्रोजन को कार्बनिक नाइट्रोजन में रूपांतरण की प्रक्रिया को इस रूप में मापा जाता है, तो ये होता है इमोबिलाइजेशन यानी कि स्थिरीकरण। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसे पत्तेदार रेशेदार फसल नाम माना जाता है? ऑप्शन है रामबास। नेक्स्ट, गाय की नस्ल की दुधारू तथा ड्राफ्ट दोनों गुण हैं, तो ये होगा हरियाणा। हरियाणा जो नस्ल है उसमें दुधारू और ड्राफ्ट दोनों के गुण पाए जाते हैं। नेक्स्ट, दूध को अच्छी गुणवत्ता बनाए रखने के लिए सैंतीस डिग्री सेल्सियस से कितने डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है? सर ठंडा किया जाता है, तो ये होगा नौ से दस डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट, एक कंट्री देशी हल की दो भुजाओं के बीच का कोण कितना होगा? तो ये होगा 130 से 150 पैंतीस डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट हम बात करें प्रति यूनिट भूमि भू क्षेत्र में अधिक उत्पादन प्राप्त करने के लिए किसान को भूमि का गहनता से उपयोग करना चाहिए। और भूजल तालिका इसके द्वारा मापी जाती है, तो ये होगा पाइजोमीटर। और मिट्टी को सजीव माना जाता है क्योंकि इसमें जो होता है जीव जंतु होते हैं। तो गाइज आज की वीडियो में इतना ही और मिलते हैं नई वीडियोस के साथ। अब तक धन्यवाद और आप चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि कोई भी नई वीडियोस हो उसे आप मिस न करो। Thanks for watching guys.